मुवी की सुरुवात में हम लॉंजबे और डखमस नाम के दो डख्स को देखते हैं, जो किसी केज में बन थे, लॉंजबे उस केज को अपने टैबलेट की मदद से खोलने की कोसिस कर रहा होता है, डखमस उसे कह रहा होता है कि ये केज तुमारी टैबलेट से नहीं खुलने वाली है, और वो जूर से धक्का देता है, और उनका केज वहां से नीचे गिर जाता है, तब ही दरवाजा खोल कर एक आदमी आता है, जो उस केज को लेकर खेलने लगता है, तब ही वहां मिश्टनॉट नाम की एक लेड़ी आती है, वो डखमस को निकाल कर उसे मारने को दे रा होता है, तब ही वहां उसके पास लॉंच बे भागता हुआ आता है, और उससे पूछता है कि वो लोग उड़ क्यों नहीं सकते, वो कब तक ऐसे ही एक जगा रहेगा, पैंगले उससे कहता है कि वो लोग मैंडरिन डख हैं, और उन्हें उड़ने की कोई जरुरत नहीं ह वो उसे कोई नया गेम डाउनलोड कर लेने को कहता है, पर लॉंच बे कहता है कि अब वो टैबलेट पे कोई गेम नहीं खेलना चाता, क्योंकि वो अब इन सबसे उप चुका है, वो उड़ना सीखना चाता है, ताकि वो बाके दुनिया देख सके, पैंगले उससे कहता है कि उसे उनना सिखने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि यहां उनके आइलेंड के पास उनकी जरूरत की सारी चीजे मौजूद है तभी लॉंजबे के पास मास्टर का एंसेंट बुक नीचे गिर जाता है लॉंजबे उसमें पढ़ता है कि हर सौ साल के बाद उनकी दुनिया पे अंधेरे का सैतान आता है जो सूरज की सारी उर्जा को अपने अंदर समाने की कोसिस करता है और दुनिया खत्मोने के कागार पे पहुँच जाती है पर कोई उस अंधेरे को रोक सकता है तो वो है संडग पर दुनिया को बचाने के लिए संडक को अपनी जान गवानी होगी लॉंजबे अपने डाड की तरफ देखता है क्योंकि सबको पता था कि पैंगली ही संडक है पैंगली उससे बुक छीन लेता है लॉंजबे भी उस बुक की बातों पे भरोसा नहीं करता है और वहाँ से चला जाता है उसके वहाँ से जाने के बाद वो मास्टर पैंगली से कहता है कि हमेशा वीडियो गेम खेलने से उसके हेल्थ पे असर पड़ेगा पैंगली उससे कहता है कि जब तक वो गेम खेलता रहेगा वो उनना नहीं सिखेगा क्योंकि लॉंज में ही रियल संडग था और इसलिए पैंगली नहीं चाता था कि उसका बेटा किसी खत्रे में पड़े क्योंकि उस भुक के हिसाब से रियल संडग को अपनी जान गवां कर दुनिया बचानी पड़ती है और इसलिए पैंगली ने इस बात को और किसी को नहीं बताया था सिवाए अपने इस मास्टर के आगे हमें एक मार्केट को दिखते हैं जहां कैंगा और निक नाम के दो चोर वहां के दुकान से कोकीज चुनाने की कोसिस कर रहे थे पर तब ही वहां कॉपर नाम का पुलिस ओफिसर अपने डॉक के साथ आता है और उन दोनों चोर को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागता है वो सब भागते भागते एक बंद पड़े रेलवे ट्रैक पे जाते हैं पर अचानक से उस पर ट्रेन आ जाती है और वो सब किसी तरह अपने आपको बचापाते हैं उस ट्रेन से मिस्नॉट निकलती है जिसकी खुबसूरती देखकर सब हैरान थे मिस्नॉट अपने आपको एक घर में ले जाने को कहती है उसके पास उस घर की तस्वीर भी थी वहां एक आदमी आता है और कहता है कि उस घर में तो कई साल से कोई भी नहीं रहता है और वो मिस्नॉट को उसके सामान के साथ उठा कर अपने ट्रॉली पे रख लेता है और उसे उनके घर पहुँचाने निकल जाता है यहां लॉंजवे अपने टावर से देखता है कि कुछ डक्स का ग्रूब उनके आइलेंड पे आया है पर उन डक्स का लीडर की बेटी एरिका अपने ग्रूब से निकल कर वहां टावर के पास रुख जाती है लॉंजवे उससे छुप कर देखने लगता है वो सारे डक्स वहीं रुखते हैं उन सबका लीडर डक्स नाम का एक डक्स होता है वो अपने ग्रूब से कह रहा था कि वो लोग सही सलामत हवाई पहुँच चुके है लॉंजवे वहां से उनकी बाते सुन रहा था वो कहता है कि कैसे डक्स हैं इन्हें ये भी नहीं पता कि ये हवाई नहीं बलकी चाइना है तब ही उन सारे डक्स के पास पेंग्ली आता है और उनका अपने आलेंड पे वेलकम करता है पर डक्स उससे रूडली बिहेव करता है और कहता है कि वो यहां हवाई में छुट्टियां मनाने आये है पर पेंग्ली उससे समझाता है कि ये हवाई नहीं बलकी चाइना है पर डक्स उसकी बाते नहीं सुनता है और उसे वो एक मैप दिखा कर कहता है कि ये हवाई है वो कभी गलत नहीं हो सकता है और इसी बात को लेकर उन दोनों में वहाँ जगड़ा हो जाता है तब ही पेंगली का मास्टर उससे कहता है कि उसके सूरज को पंप करने का टाइम हो गया है उन सारे मैंटरिन डक का माना था कि पेंगली ही सूरज को उगाता और डुबाता है डखमस उस पे हशने लगता है कि वो उससे डर कर भाग गया वो अपने सभी ग्रूप्स की आर्मी से कहता है कि वो सब वहाँ पास की क्रूज में आराम करेंगे इधर मिस्टनॉट के घर पे कॉपर नजर रख रहा था क्यूंकि उसे वो पसंद आ चुकी थी तभी वो देखता है कि वो दोनों चूर वहाँ भी पहुँच गए है निक मिस्टनॉट के घर के बाहर रखे सामान को खोनने की कोसिस करने लगता है तभी कॉपर आकर उन्हें पकड़ लेता है और मिस्टनॉट को जाकर बताता है कि ये लोग उसके घर पे चोरी करने वाले थे पर मिस्टनॉट उन्हें कॉपर से बचा लेती है और कहती है कि वो इसे छोड़ दे क्यूंकि ये उसी के आदमी है कॉपर उन्हें वहीं छोड़ कर चला जाता है वो दोनों में स्नौट को उन्हें बचाने के लिए थैंक्स बोलते है पर वो उन्हें एक डग की तस्वीर देती है जो launch way की होती है और कहती है कि यह एक बहुती rare डग है और उन्हें वो पकट कर उसके पास लाना है वो दोनों कहते हैं कि ये काम वो बड़े अराम से कर देंगे और उस डग को ढूनें वो दोनों निकल जाते हैं रात में लॉंज में छुपकर एक खूफिया रास्ते के थूरू स्कूरूज के अंदर पहुंचता है वहीं डखमस के पास उसकी सेक्रेटरी डून आती है और कहती है कि उसकी डाटर ने उनके रूल्स को तोड़ा है और उसे अभी तक पनिस भी नहीं किया गया है इससे उनकी आरमी को गलत संदेज जाएगा डखमस एरिका को पनिस्मेंट के तोर पे एक रूम में बंद कर देने को कहता है डून एरिका को उसी रूम में ले जाकर बंद कर देती है जहां लॉंच बे छुपा था लॉंच बे अपना सर डख कर भागने की कोसिस कर रहा होता है पर एरिका उसे देख लेती है लगता है कि कैसे उसके डैड ने उसे उड़ना नहीं सिखाया क्योंकि वो कहते हैं कि मैंडरिन डग उड़ते नहीं है एरिका कह दिये कि सारे डैड ऐसे ही होते हैं उसके डैड बे उस पे हमीसा चिलाते रहते हैं लॉंजवे कहता है कि हाँ तुम्हारे डैड थोड़ा पागल लगते हैं ये सुनकर एरिका उस पर गुस्सा हो जाती है और वहाँ से चली जाती है अगले दिन एरिका फिर से लॉंजवे के पास आती है वो लॉंजवे को उड़ना सिखाने लगती है पर लॉंजवे की पहली बॉम लगा कर उसे तोडने का सोचते हैं लॉंजवे एक बार फिर से उढ़ने की कोसिज करता है और उस टावर से कूथ जाता है वो सच में अबूर पा रहा था वो तेजी से उढ़ने लगता है और जाकर वहां जूर से पहाड से टकराता है उधर उन दोनों चोरों ने बॉम ब्लास्ट कर दिया था इसलिए वहाँ पहाड भी तूटती है एरिका को लगता है कि लॉंजबे के टकराने से वह पहाड तूटी है लॉंजबे वहीं तालाब में गिर कर बैहने लगता है उन दोनों के ब्लास्टे वहाँ एक होल हो गया था जिससे उस ऐलेंड का सारा पानी वहाँ से बैह कर बाहर जाने लगा था लॉंजबे भी बैता हुआ उस होल तक पहुँचता है पर निक उसे लात मार कर अंदर धकिल दीता है लॉंजबे फिर से हावा में उपर उडने लगता है एरिका भी उसके पास आ जाती है वो दोनों अब बहुत खुशते वो दोनों वहाँ से देखते हैं कि उनके एलेंड का लेक का पूरा पानी सूख गया है लॉंजबे को भी लगता है कि उसने टक्कर मार कर पहाड में होल कर दिया और सारा लेक उसके थूरू बह गया लॉंजबे एरिका से कहता है कि वो कब से उडना चारा था पर हमेंसा उसके डैड मना कर देते थे एरिका कहती है कि वो लोग साथ में कहीं और भाग सकते हैं और दोनों साथ में जाने लगते हैं पर लॉंजबे तुरंत वापस आ जाता है और कहता है कि वो अपने डैड को ऐसे छोड़ कर नहीं जा सकता एरिका भी वापस अपने डैड के पाथ चली जाती है अगली सुबा जब डकमस नहाने के लिए तालाब में छालांग लगाता है तो वो देखता है कि तालाब तो पूरा सूख चुका है वो गुस्सा हो जाता है और पैंगली से लड़ने लगता है वो दोनों एक दूसरे को इसके लिए जिम्मेदार मान रहे थे वो दोनों अपने साथ के डक्स को लड़ाई के लिए तयार करने लगते हैं पर लॉंजबे अपने डैड और बाके सभी को बताता है कि लेक उसकी वज़ा से गायब हुआ है क्योंकि उसने वहाँ के पहाड में टककर मार कर एक होल कर दिया था उसके पास एरिका आती है और उससे कहती है कि वो उसके साथ है तभी वहाँ डक्स भी आता है जिसे देखते ही पैंगली उसे एक लाट मारता है और वो सीधा उस लेक में गिनने लगता है जहानी कुस होल के तुरू अंदरा का डक्स को पकड़ लेता है और उसे अपने केज में बंद कर देता है एरिका डक्स को बचाने के लिए जाती है तभी एक डक्स देखती है कि लौजवे के सीने में सन का साइन चमक रहा है वो कहती है कि ये तो सन डक्स है मतलब अब तक पैंगली ने उन्हें बेवकुब बना कर रखा कि वो संडख है उसका माश्टर सब को बताता है कि उसने ये सब लॉंजवे की जान बचाने के लिए किया था लॉंजवे भी एरिका की मदद करने के लिए उसके पीछे जाता है वो दोनों चो डखमस को लेकर मिशनौट के पास आ जाते है लॉंजवे और इरिका भी उसका पीछा करते करते उसके घर तक पहुँच गये थे मिशनौट डखमस को देखकर उन दोनों पे गुस्सा करती है कि ये वो डख नहीं है जिसे वो लाने बोली थी तब ही उसकी नजर वहाँ लॉंजवे परती है और वो उसे पकड़ने के लिए जाती है वो उसे भी पकड़कर डखमस के साथ ही बंद कर देती है इधर पेंगली अपने बाकी सब भी डख से कहता है कि उन्हें लॉंजवे को बचाने के लिए जाना होगा और वो उन सब को उड़ना सिखाने लगता है मिस्टनॉट संराइज होने से पहले अपनी एक खास मसीन को रेडी करने लगती है और इधर कैंग उन डख के साथ खेल रहा होता है तब ही उसके पास मिस्टनॉट आती है और डखमस को उसे मानने के लिए देकर लॉंजवे को अपने साथ लेकर चली जाती है एरिका भी अपने फादर के सब आरमी डख से उनने चुड़ाने के लिए उनकी मदद मांगती है कैंग इधर डखमस को मानने वाला होता है पर डखमस किसी तरह अपने आपको वहां से चुड़ा लेता है और वो कैंग को वहां उसकी रसी से बान देता है मिस नॉट अपने घर के ऊपर अपना मसीन सेट करने लगती है उसका एंटीना सूरज की उर्जा को खीचने लगता है डखमस को बचाने के लिए एरिक का बाकी आर्मी को लेकर उसके पास पहुंच चुकी थी पैंगली भी अपने बाकी सबी डख्स के साथ वहाँ आ चुका था वो सारे डख्स मिलकर उस पे हमला कर देते हैं और पैंगली के एक तीर से मिशनॉट का असली चेहरा सब के सामने आ जाता है वो एक बहुती बूड़ी और अरत थी और वो वापस से अपनी जवानी पाने के लिए सूरज की सारी रौशनी को खीच रही थी जिसमें उसे संडग की बली देनी थी पैंगली और उसके सारे डख्स मिशनॉट के सामने बहुत कमजोर पड़ रहे थे तब ही डख्स भी अपनी आर्मी के साथ मिलकर उसके उपर हमला कर देता है पर वो अंदर चली जाती है और अपने सर पे एक मसीन लगा लेती है जिससे उसे सूरज की उर्जा मिलने लगती है वो वापस से जवान और सुन्दर होने लगती है लॉंजबे भी उस केज के साथ ही वहाँ से भागने की कोसिस करने लगता है पर वहाँ के एक तार से बिजली के जटके लगने से उसका केज तूट जाता है मिस्टनौट उसे पकड़ने लगती है बाहर सारे डख्स मिलकर उसका एंटीना तोड़ देते हैं और पैंगले अपने डख्स के साथ मिलकर सूरज की रोशनी को एंटीना तक पहुचने से रोकने लगता है पर मिस्टनौट के पास एक और बैक अप एंटीना था उसकी मसीन फिर से काम करने लगती है लॉंजबे वहाँ से भागने की पूरी कोसिस कर रहा होता है मिस्टनौट उसे पकड़े हुए थी लॉंजबे सूरज की तरफ अपना हाथ करता है और सूरज का सारा पावर उसके सीने पे पढ़ने लगती है और बहुत जल्द उसकी पावर से वो एक जलता हुआ आग का गोला बनकर मिस्टनौट के घर में गिरता है उसका सारा गर बरबाद हो जाता है एरिका लॉंजबे को ढूंडने जाती है वो वहीं दबा पड़ा होता है सब सोचते हैं कि वो मर चुका है पर लॉंजबे जिन्दा था एरिका उसे गले लगा लेती है पर वो मास्टर कहता है कि ये कैसे पॉसिबल है उसके बुक में तो लिखा था कि संड़क अपनी जान देकर दुनिया को बचाएगा लॉंजबुफ से कहता है कि ये सब बातों में वो विश्वास नहीं करता उन्हें अपनी बुक बदलनी चाहिए आगे हम देखते हैं कि कॉपर मिशनौट से मिलने आया है पर मिशनौट अब एक बुड़ी औरत लग रही थी पर फिर भी कॉपर को वो सुन्दर ही लग रही थी और वो उसे अपने साथ डेट पे आने का पूछता है और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज दू लाइक और सेवर दे वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो माँ चैनल और प्रेस देट बेल आकन